नमस्कार दोस्तों, Saving Fund यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। इस वीडियो में पोस्ट ऑफिस की नई ब्याज दरों के बारे में इंफॉर्मेशन देने वाला हूं कि सितंबर अक्टूबर 2022 की नई ब्याज दरें क्या होने वाली है, यानी कि न्यू इंटरेस्ट रेट आपको क्या मिलने वाला है। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि भारत सरकार हर तिमाही यानी कि हर तीन महीने में है जो पोस्ट ऑफिस की जो इंटरेस्ट रेट है उसमें बदलाव करती है। दोस्तों, पोस्ट ऑफिस बैंक की तुलना में यहाँ पर है जो आपको काफ़ी हाई इंटरेस्ट देता है। साथ ही आपका जो इन्वेस्ट किया हुआ पैसा है वो पूरी तरह से है जो यानी कि हंड्रेड परसेंट है जो सुरक्षित रहता है। तो चलिए इस वीडियो में जानते हैं कि सितंबर से अक्टूबर 2022 तक पोस्ट ऑफिस की सभी स्कीम में है जो अलग अलग कितना इंटरेस्ट रेट आपको मिलने वाला है। तो अगर आपने पोस्ट ऑफिस की किसी भी स्कीम में अपना पैसा है जो जमा किया हुआ है, निवेश किया हुआ है, तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। साथ ही दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि सेविंग और इन्वेस्टमेंट की लेटेस्ट वीडियो है जो आगे आपको मिलती रहे। चलिए सबसे पहले बात करते हैं post office saving bank account के बारे में। तो सितंबर 2022 सेविंग अकाउंट पर आपको है जो चार परसेंट का जो इंटरेस्ट रेट है वो मिल रहा है। दूसरा यहाँ पर बात करें आरडी यानी कि रिकरिंग डिपॉजिट पर मिलने वाले इंटरेस्ट की, तो फिलहाल इस पर 5.8 परसेंट का आपको जो इंटरेस्ट मिल रहा है। और अगर आप अभी है जो पोस्ट ऑफिस में पाँच हज़ार रुपये की मान लो आरडी करते हैं तो पाँच साल बाद आपको है जो मैच्योरिटी पर तीन लाख अड़तालीस हज़ार चार सौ चौरासी रुपये का जो फंड है वो मिलने वाला है। अब देख लेते हैं मंथली इनकम स्कीम यानी कि एमआईएस की जो इंटरेस्ट रेट है उसके बारे में। तो दोस्तों post office monthly income scheme पर आपको है जो 6.6 परसेंट का जो ब्याज है वो मिल रहा है। और मान लो अगर आप अभी एक लाख रुपए का जो पाँच साल के लिए इन्वेस्ट करते हैं मंथली इनकम स्कीम में, तो मेच्योरिटी पर आपको है जो एक लाख तैंतीस हजार रुपये मिलने वाले हैं। चलिए अब जान लेते हैं पोस्ट ऑफिस टाइम डिपॉजिट यानी कि टीडी पर कितना इंटरेस्ट रेट है जो आपको मिल रहा है। दोस्तों टाइम डिपॉजिट पर आप एक साल, तीन साल, पाँच साल के लिए है जो करवा सकते हैं। एक साल की टीडी पर आपको है जो 5.5 का इंटरेस्ट रेट है जो मिलने वाला है। वहीं यहाँ पर आरडी की तरह टीडी में अगर आप पाँच साल तक है जो इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आपको 6.7 परसेंट का जो इंटरेस्ट है वो मिलने वाला है। तो अगर आप टीडी में एक लाख रुपए पाँच साल के लिए मान लो इन्वेस्टमेंट करते हैं तो मैच्योरिटी पर आपको एक लाख चौंतीस हज़ार तीन सौ पचास रुपये का जो अमाउंट है वो मिलेगा। अब जान लेते हैं पीपीएफ यानी पब्लिक प्रोविडेंट फंड, उस पर है जो आपको कितना इंटरेस्ट रेट मिल रहा है। पीपीएफ दोस्तों पोस्ट ऑफिस की पॉपुलर स्कीम है, तो पीपीएफ में अधिकतम डेढ़ लाख रुपए आप सालाना है जो जमा कर सकते हैं पंद्रह साल के लिए। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको मैच्योरिटी पर है जो सात दशमलव एक परसेंट की इंटरेस्ट रेट के साथ है जो उनचालीस लाख चवालीस हज़ार छः सौ रुपये का बड़ा अमाउंट है वो मिलने वाला है। चलिए अब जान लेते हैं पोस्ट ऑफिस की नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट स्कीम के बारे में, उसकी जो इंटरेस्ट रेट क्या चल रही है। दोस्तों अगर आप एनएससी में पाँच सालों के लिए निवेश करते हैं तो 6.8 परसेंट का इंटरेस्ट रेट है वो मिलेगा।
साथ ही इसमें अगर आप एक हज़ार रुपये का पाँच सालों तक है जो इन्वेस्ट करते हैं तो मेच्योरिटी पर आपको है जो एक हज़ार तीन सौ नवासी पॉइंट फोर नाइन रुपये है जो मिलने वाला है। इसके अलावा एनएससी यानी कि राष्ट्रीय बचत प्रमाण पत्र पर आपको है जो कोई भी इनकम टैक्स पे नहीं करना पड़ेगा। यहाँ पर इनकम टैक्स एक्ट 1961 का जो सेक्शन है 80 सी के तहत आपको डेढ़ लाख रुपए तक की है जो टैक्स बेनिफिट मिलने वाला है। वहीं अगर आप है जो senior citizen है तो पोस्ट ऑफिस की senior citizen स्कीम में है जो सात दशमलव चार परसेंट का जो आपको इंटरेस्ट रेट है वो मिल सकता है। और अगर senior citizen इस स्कीम में है जो इन्वेस्टमेंट करते हैं एक लाख रुपए तो आपको हर तिमाही यानी हर तीन महीने पर है जो आपको एक हज़ार आठ सौ पचास रुपये का इंटरेस्ट है वो मिलने वाला है। दोस्तों अब जान लेते हैं पोस्ट ऑफिस की सबसे ज़्यादा इंटरेस्ट देने वाली स्कीम यानी कि एस एस वाई सुकन्या समृद्धि योजना के बारे में। तो दोस्तों एस एस वाई यानी कि सुकन्या समृद्धि योजना पर अभी है जो सात पॉइंट छः परसेंट का जो इंटरेस्ट रेट है आपको मिल रहा है। और एस एस वाई में अगर आप पंद्रह सालों तक एक हज़ार रुपये इन्वेस्ट करते हैं तो इक्कीस साल बाद मैच्योरिटी पर आपको है जो पाँच लाख दस हज़ार तीन सौ तिहत्तर रुपये का फंड मिलेगा। तो दोस्तों ये थी पोस्ट ऑफिस की सभी स्कीम की नई इंटरेस्ट रेट की जानकारी। अब आप अपने अकॉर्डिंग इसमें से बेहतर स्कीम है जो सिलेक्ट करके निवेश कर सकते हैं। आई होप जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thanks for watching.